हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस को सत्ता में आए दो साल नहीं हुए हैं और कर्मचारी सड़कों पर हैं। कर्मचारी काम बंद करने की बात क्यों कह रहे हैं? कांग्रेस सरकार में कर्मचारियों के हितों की अनदेखी की गई है। साथ ही क्या कुछ कहा, सुनिए।
देखिए, हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस पार्टी जब सत्ता में आई तो कर्मचारियों की हितैषी, कर्मचारियों की हितैषी यही बातें बहुत लंबे समय तक कहती रही कि हम ही हैं जिन्होंने कर्मचारियों के हितों की रक्षा की है। और आज दो साल का कार्यकाल अभी पूरा नहीं हुआ, लेकिन दो साल के कार्यकाल से पहले ही कर्मचारी सड़कों पर। अगर आप कर्मचारियों के हितैषी हैं तो इस सड़क पर कौन लोग हैं, क्यों हैं, ये प्रश्न पैदा होता है। ये कर्मचारी कलम छोड़ करके जो है वो आ, काम करने बंद करने की जो बात कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं? इसकी वजह यह है कि हिमाचल प्रदेश में अभी तक पौने दो साल का कार्यकाल कांग्रेस पार्टी का सुक्खू जी के नेतृत्व में जो पूरा हुआ है, कर्मचारियों को हितों की अनदेखी की गई है। और मैं कर्मचारियों भाइयों को इतना जरूर मैं कहना चाहता हूँ, याद करिए भारतीय जनता पार्टी का वो कार्यकाल जब आपको मेडिकल रिम्बर्समेंट का पैसा भी मिला, डीए की किस्तें भी मिली, एरियर्स भी मिले, और जब भी आपको लगा, कर्मचारियों को लगा, उनकी बातों को सिर्फ सुना ही नहीं गया, उनकी बातों को माना भी गया। ये हकीकत है। लेकिन आज पौने दो साल के कार्यकाल में कांग्रेस पार्टी के खिलाफ कर्मचारी सड़कों पर आ गए। हम इस बात को देखते हैं कि हमारे पांच साल के कार्यकाल में <clears throat> अंतिम दौर में मुद्दा आया था कर्मचारियों का। इसके अतिरिक्त कर्मचारी पांच साल तक जो है पूरा सहयोग करते रहे, काम करते रहे। और मैं सिर्फ इतना ही कहना चाह रहा हूं कर्मचारियों के हितों को लेकर के कि उनके हितों की रक्षा होनी चाहिए। मैं समर्थन करता हूं उनके मुद्दों का, उनकी बातों का। इस महंगाई के ज़माने में उनके बच्चे पढ़ते हैं, उनके परिवार पलते हैं।